Hello friends, welcome welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ अमेजिंग से current affairs. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे डेली आपको current affairs की सीरीज़ मिलती है, साथ ही साथ आपको जितने भी आपके गवर्नमेंट जॉब के अपडेट्स हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आपको मिलते हैं। उनकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, उनका आपके एप्लीकेशन फॉर्म को किस तरीके से भरना है, सारा आपको डिटेल वीडियोज़ यहाँ पे मिलती हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि डेली कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, World Day for Audio Visual Heritage is observed on which day? यानी कि वर्ल्ड विश्व का ऑडियो विजुअल हेरिटेज डे किस दिन मनाया जाता है? तो आपका जो करेक्ट आंसर है इसमें वो है 27 अक्टूबर को, यानी कि येस्टरडे आपको जो था वो world audio visual heritage day मनाया जाता है। Next question, which country has emerge as India's third largest export destination? यानी कि कौन सी कंट्री जो इमर्ज करके इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन बन चुकी है, तीसरे नंबर पर आ चुकी है। तो आपका जो करेक्ट आंसर है इसमें वो है आपका नीदरलैंड। नीदरलैंड जो है वो हमारा इमर्ज हो चुकी है इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन में। Next question, which ministry will organise Kashi Tamil Sangam programme? यानी कि काशी तमिल संगम प्रोग्राम जो है वो कौन से मंत्रालय के द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाएगा? ठीक है, इसमें जो आपका आंसर है वो है एजुकेशन मिनिस्ट्री, यानी कि एजुकेशन शिक्षा मंत्रालय जो होगा आपका वो काशी तमिल संगम प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज कराएगा। Next question, when is the thirty when is the seventy six infantry day celebrated by the Indian army? यानी कि भारतीय सेना के द्वारा सेवेंटी सिक्स इन्फेंट्री डे कब सेलिब्रेट करा जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपका वो है ट्वेंटी सेवन अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर को सेवेंटी सिक्स इन्फेंट्री डे जो है इंडियन आर्मी के द्वारा सेलिब्रेट करा गया। Next question, Thundi beach and Kadmat beach have been included in the list of blue beaches, where is it located? यानी कि थुंडी बीच जो है आपको, कदमत बीच जो है, उन दोनों को ही ब्लू लिस्ट के ब्लू ब्लू बीच लिस्ट के अंदर में शामिल कर दिया गया है। तो ये कहाँ पे हैं आपके, इस स्थित कहाँ पे हैं? तो इसका आपको जो करेक्ट आंसर है वो है आपका लक्षद्वीप, यानी कि लक्षद्वीप में हमारे थुंडी बीच और कदमत बीच है जिनको ब्लू बीच लिस्ट के अंदर में अब डाल दिया गया है। Next question, when is the merger day Jammu and Kashmir celebrated? यानी कि जम्मू एंड कश्मीर का जो मर्जर डे होता है वो कब सेलिब्रेट करा जाता है? यहाँ पे आपसे ये पूछे कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आपके बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो आपका जो करेक्ट आंसर है इसमें वो है छब्बीस अक्टूबर। यानी छब्बीस अक्टूबर को merger day Jammu and Kashmir का सेलिब्रेट करा जाता है। Next question, where will the twenty seventh climate change conference C O P twenty seven be held? यानी कि सत्ताईसवीं क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो है आपकी वो कब और कहाँ पे हेल्ड होगी? ठीक है, इसमें जो आपका आंसर है वो है इसराइल। इसराइल आपकी जो कंट्री है वहाँ पे सत्ताईसवीं क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो है आपकी होने वाली है।
Next question, which countries women cricketers have been announce fees equal to men's cricketer? ये किस देश की जो महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं उन्होंने अनाउंस करा है कि उनकी फ़ीस भी बराबर रहेगी पुरुष महिला खिला सॉरी पुरुष खिलाड़ियों के बराबर रहने वाली है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है आपका वो है इंडिया। इंडिया में जो है आपकी वुमेन क्रिकेटर्स और आपकी मेन क्रिकेटर्स की फ़ीस जो है वो इक्वल रहने वाली है। Next question, which state has been declared as the Har Ghar Jal state recently? यानी कि किस राज्य को डिक्लेयर करा गया है हर घर हर घर जल स्टेट के नाम से। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका गुजरात। ये गुजरात में ही आपका स्टार्ट हुआ है। Next question, where has the Main Bhi Subhash campaign been launch? यानी कि मैं भी सुभाष जो कैंपेन है वो कहाँ से स्टार्ट, कहाँ से लॉन्च करी गई है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है आपका वो है ले। ले से ये हमारी जो कैंपेन है वो स्टार्ट हुई है मैं भी सुभाष। तो दोस्तों यहाँ मैंने आपको कुछ बहुत ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग से करंट अफेयर प्रैक्टिस कराए हैं। आई होप कि आपको समझ आए होंगे, आपके लिए हेल्पफुल रहे होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, आपके लिए हेल्पफुल रही है, तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी नए अपडेट्स हो आपके गवर्नमेंट जॉब्स के, गवर्नमेंट एंट्रेंसेस के, वो आपसे मिस ना हो। और साथ साथ आपको चैनल पर daily current affairs की सीरीज़ मिल रही है तो उसको भी अच्छे से देखो। कोई फर्दर क्वेरी रह जाती है तो मुझसे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम को ज्वाइन करना मत भूलना, दोनों की लिंक यहाँ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूँगी। Thanks and have a nice day.